Hello friend, welcome to my channel Namita kitchen corner. मैं नमिता और आज मैं आप लोग के साथ इंस्टेंट amla के अचार की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं और इसे बनाना बहुत आसान है, तो चलिए इसे हम बनाते हैं। ये हमने amla लिया है और hari mirch ली है। इसे अच्छे से साफ़ पानी से धोकर सुखा लिया है और अब हम इसे इस तरीके से काट लेंगे। इसमें जो लाइन बनी रहती है वहीं से हम इसे काटेंगे तो ये देखिए इस तरीके से बहुत आसानी से ये कट जाता है। तो हम सारे आंवले को इसी तरीके से काट लेंगे और इसके जो बीज हैं उसे हम हटा देंगे। तो ये देखिए ये बीज को हम इसी तरीके से हटा देंगे और इस तरीके से काटेंगे तो ये बहुत आसानी से कट जाता है, आप देख सकते हैं। तो ये हमने सारे आंवलों को काट लिया है। अब हम hari mirch को काटेंगे, इसका डंठल हटा देंगे। उसके बाद हम इसे दो या चार टुकड़ों में काट लेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसे काट कर डालने से इसमें जो amla का फ्लेवर है आ जाता है इसके अंदर तक, इसलिए अच्छा लगता है खाने में। तो हमने सारी hari mirch को इसी तरीके से काट लेनी है। तो अभी हमने मिर्च को भी काट लिया है। तो चलिए अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करके ये हम amla के instant achar को बनाएंगे। तो एक पैन को हम गरम करेंगे, उसमें सरसों का tel डाल देंगे। हाफ टेबल स्पून सरसों का tel डालेंगे और इसे हम हल्का सा गरम होने देंगे। tel गरम हो गया है। अब हम इसमें panchforan डाल देंगे और इसे चटकने देंगे। तो ये देखिए panchforan जो है वो अच्छे से चटक गया है। और अब हम इसमें ये amla जो काट के रखे थे उसे और hari mirch दोनों को डाल देंगे। और ये अचार बनाते वक्त हम गैस के फ्लेम को लो रखेंगे, लो फ्लेम पर हम इसे बनाएंगे। तो अभी हमने इसे चला लिया है और इसे अब हम ढक देते हैं थोड़ी देर के लिए। तो थोड़ी देर बाद हम इसे चेक करते हैं। तो ये देखिए ये हल्का हल्का सा सॉफ्ट हो रहा है। हम इसे चला लेंगे और उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार namak डाल देंगे। तो अभी हम इसमें namak डाल देते हैं और namak डालकर अच्छे से मिला लेंगे। और मिला लेने के बाद अब हम इसे एक बार वापस से फिर से ढककर सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाएगा तब तक हम इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तो चलिए हम इसे एक बार फिर चेक करते हैं। तो ये देखिए ये जो amla है वो देखने में सॉफ्ट लग रही है और मिर्ची भी सॉफ्ट हो गई है। ये देखिए बहुत ही थोड़ा सा बाकी है इसे सॉफ्ट होने में, ऑलमोस्ट सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब हम इसमें थोड़े से ड्राई मसाले डालेंगे। तो हम इसमें डालेंगे ये dhaniya powder, हाफ टी स्पून dhaniya powder है और lal mirch powder भी डाल देंगे वन फोर टी स्पून, या फिर आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। थोड़ी सी हम इसमें haldi powder डाल देंगे जिससे इसका कलर अच्छा लगेगा। और डालकर इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद हम इसे वापस से ढककर एक दो मिनट के लिए सॉफ्ट होने तक और पकाएंगे।
तो दो मिनट बाद हम इसे फिर से चेक करेंगे। अभी आप देख सकते हैं कि ये अचार जो है वो अच्छे से पककर तैयार हो गया है। दो हफ्तों तक आप इसे फ्रिज में रखकर खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। आप इसे रोटी या फिर चावल दाल या फिर पूड़ी पराठे किसी भी चीज़ के साथ खाएंगे, आपको बहुत पसंद आएगा। तो ये देखिए, ये बिल्कुल ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में बंद कर कर रख लेते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो रेसिपी को लाइक, शेयर और कमेंट करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।